Hello students, आज हम लोग Mads में Chapter 4 Long and Short हम लोग लंबा और छोटा उसके विशेर पे हम लोग आज कुछ माहिती कलेक करेंगे यानि कि कुछ information कलेक करेंगे लाली is selling things at her father's shop यानि कि लाली है वो अपने father के shop पे selling कर रही है यानि कि कुछ thing से वो sell कर रही थी A farmer comes to buy rope यानि कि एक farmer यानि कि जो खेडूत होता है यानि कि farmer है वो rope यानि कि लंबी रसी लेने के लिए आए can you give me seven arms of rope क्या आप मुझे seven arm यानि कि seven hand arm यानि कि seven arm आप मुझे rope दे सकते हो here is your seven arm of rope ये रहा आपका seven arm rope फिर जो farmer है था वो बोल रहा है but this is only six arm long यानि कि उन्होंने क्या का ये तो only six arm ही है अभी बच्ची क्या बोल रही है यानि कि वो लाली क्या बोल रही है why do not you measure your arm with these rope and take seven times of that length यानि कि ये जो रसी है वो आप अपने आम से क्यों नहीं माप रहे हो यानि कि अपने आम से measurement करके आप ये रसी ले लो क्यों ऐसा कहा लाली ने क्योंकि लाली के हाथ के से थे छोटे लाली के seven seven आम रोप हो रहे थे तभी ये farmer के कितने हुई है six arm इसलिए लाली ने farmer से कहा कि आप seven आम रसी अपने ही सब से ले लो अभी आगे so the farmer measures his arm with the rope and लाली gives him seven times that much rope यानि कि जो ये farmer है वो अपने हाथ से एक आम measurement किया बाद में लाली ने उसे seven times rope बना के seven times के measure करके उन्होंने farmer को दे दिया measure your arm and your mother's arm what is the different अभी यहाँ पे क्या कहा गया है आपकी arm है और अपकी मम्मा की arm है वो measure करनी है आपको और measure करके उसमें क्या different है वो आपको यहाँ पे लिखना है आपकी यहाम है वो छोटी होती है और मम्मा की यहाम है वो बड़ी होती है how many यानि कि कितना In how many steps will the road cross the road यानि कि यह है वो कितने step चल सकेगा और road पे पहुँच सकता है तो हम लोग यहां पे देख सकते हैं यह one step है बाद में इतना two step बाद में इतना three step और बाद में यहां पे four step तो कितना step चलेगा तो रोड तक पहुचेगा four step अभी आगे How many cups can be placed in a line on this table अभी यहां पे हमें three cups दिये गए हैं तो अभी यहां पे total कितने cups रख सकते हैं हम लोग तो चलो हम लोग प्राइ करते हैं सबसे पहले हम लोग एक जेसे सारे cup यहां पे रख देंगे तो total कितने cup होगे आप देख सकते हैं one two three four five six seven और eight तो हम लोग यहां पे कितने cup रख सकते हैं eight कितने eight अभी आगे how many pots can be placed to reach the tree branch अभी यहां पे branch तक पहुचने लिए हमें यहां से कितने pots लगाने होगे तो one है two pot sorry three one two three four और और five total कितने होगे है five अभी आगे how many how many can be hang on the on this wire अभी यहां पे जो wire है उस पे हम लोग एक shirt यहां पे hang किया हुआ है तो वैसे कितने shirt हम लोग hang कर सकते हैं यह one shirt यहां से यहां लेके two shirt और यहां से यहां लेके three shirt यानि कि टोटल three shirt हम लोग hang कर सकते है how much is a centimeter यानि कि cm यानि कि कितने centimeter है अभी हम लोग यहां पे देख सकते है बड़ी सी एक wizard दी गई है हमे वो कितने centimeter तक होगी तो हम लोग scale से गी नहीं है तो यहां पे zero से start होगा zero one two three three four five six seven eight nine ten eleven twelve and 13 तो लिजएड कितनी लंबी है 13 cm very good अभी वैसे यह जो माचिस्टी के वो कितनी लंबी होगी तो हम लोग zero से start करेंगे यहां पे zero one two three और और 4 cm अभी वैसे ही हम लोग यहां पे देख सकते हैं यहां पे क्या दिया गया है वैक्ष कलर है लीफ है और डाय है तो डाय है तो हम लोग zero से start करेंगे तो zero और one तो डाय कितना सेंटीमेटर हुआ वान सेंटीमेटर वैसे ही हम लोग लीफ ट्राय करेंगे लीफ तो जीरो वान टू त्री और फोर सेंटीमेटर तक होगा और वैक्ष कलर जीरो वान टू त्री, फोर फाईब, शीक्स और सेंटीमेटर वैक्ष कलर कितना हुआ है सेंटीमेटर अभी आगे पढ़ते हैं दल माची स्टीक हीश फोर सेंटीमेटर लोग अभी हमने यहां पर आगे देखा जो माची स्टीक थी वो कितने सेंटिमीटर थी? 4 सेंटिमीटर The die is 1 सेंटिमीटर from every side यानि कि यह जो die है वो हमें कितनी बताई गई है? 1 सेंटिमीटर जो हमने यहाँ पे देखा था 0 और 1 यानि कि 1 सेंटिमीटर The lizard is 13 सेंटिमीटर लॉंग यानि कि यहाँ उपर हमें lizard दी गई है वो कितना सेंटिमीटर तक की है? 13 सेंटिमीटर की The leaf is 10 सेंटिमीटर लॉंग अभी leaf कितने सेंटिमीटर लॉंग है? 4 सेंटिमीटर कितना? 4 तो अभी हम लोग यहाँ पे क्या लिखेंगे? 4 The wax color is 10 सेंटिमीटर लॉंग अभी यह wax color है वो कितना लंबा है? 7 सेंटिमीटर कितना? 7 सेंटिमीटर तो हम लोग यहाँ पे क्या लिखेंगे? 7 अभी आगे Now, look at the scale that you find in a geometry box How many centimeters does it have? यानि कि हमारे compass में जो scale रहती है छोटी वाली scale रहती है वो कुछ इस तरह से दिखाई देती है हमें तो यह scale में टोटल कितने सेंटिमीटर से रहते हैं यहाँ 0 से स्टार्ट करके टोटल कितने हुए हैं? तो हम लोग यहाँ पे क्या लिखेंगे? 1, 5, 15 cm कितने रहते हैं? 1, 5, 15 The small scale that you mostly use in school is like this one यानि कि यह जो छोटी वाली scale है हम लोग जो mostly school में यूज करते हैं वो इस तरह से देखी जाती है हमने आगे देखी आप फिर से देख सकते हो दोनों सेम हैं यह वाली scale और यह वाली scale दोनों एक जैसी है अभी आगे Is it is there to start measuring from the zero mark यानि कि यहां से zero से हम लोग mark करेगे तो वो हमें easy रहेगा look at the things drawn near the scale यहां पे scale के पास हमें कुछ things दी गई है वो में देखनी है and find out their length और उसकी length हमें यहां पे लिखनी है अभी यहां पे हमें छोटी सी pin दी गई है जो zero से one centimeter यानि हम लोग one cm लिख सकते है centimeter को sorts में हम लोग cm लिखेंगे one centimeter यहां उससे बड़ी pin दी गई है जो two centimeters तक की है तो हम लोग यहां पे लिखेंगे two cm और यहां उससे भी बड़ी कुछ things दी गई है वो three centimeters तक है तो हम लोग यहां पे लिखेंगे three centimeters अब यह बड़ी वाली things है तो वहां पे हम कितने तक है zero से four तो यहां पे लिखेंगे आप लोग four centimeter अभी आगे what are the little line on the scale used from यानि कि जो scale पे यह छोटी छोटी line है वो में यहां पे छोटी छोटी line क्यों दी गई है क्योंकि उससे हम यह सारी छोटी छोटी जो things है वो आप क्या कर सकते है measurement कर सकते है इसलिए हमें वो छोटी छोटी line दी गई है उसको क्या बोलते हैं हम लोग मिमी यानि की mm यानि की 1 mm equal to 0.1 cm यानि की नीचे हमें कुछ things दी गए है उसके हिसाब से हमें question के answer देने हैं about 10 cm long यानि की 10 cm से ज्यादा लंबी चीज कौन सी है तो हम लोग यहां पे लिख सकते हैं about 10 cm long यानि की 10 cm से लंबी क्या होती है यानि की 10 और 20 cm के बीच 10 और 20 cm के बीच लंबी चीज क्या होती है हमारी scale यानि की scale जो है वो 10 और 20 cm के बीच होती है less than scale और scales के अलावा भी water bottle वगेरे things आ सकती है as it is less than 1 cm long यानि की less than 1 cm long यानि की 1 cm से भी छोटी चीज क्या है तो हम लोग लिख सकते हैं seeds यानि की कोई भी जो seeds है वो सबसे 1 cm से कम रहता है draw some of them here यहाँ पे आपको draw करना है छोटी छोटी चीज है यहाँ पे तीन चीज दी गए वैसी चीज आपको यहाँ पे क्या करनी है draw करनी है how big is my hand यानि की मेरा हाथ कितना लंबा है measure the length of your thumb and your little finger यानि की इसे हम लोग क्या कहते हैं thumb और यह last वाली finger है उसे हम क्या कहते हैं लीटल फिंगर क्या कहते हैं लीटल फिंगर ओके तो जो थाम एंड लीटल फिंगर है उसकी हमें length को क्या करना है measure करना है use this scale on this page और scale से हमें उसको क्या करना है measure करना है which is longer अभी इन दोनों में से सबसे बड़ा कौन है जो आपको क्या करना है measure करके यहां पे लिखना है thumb और लीटल फिंगर या फिर लीटल फिंगर है जो आपको डुणना है bring a measuring tape to your class अपने class में हमें क्या लेके जाना है measuring tape यानि कि जिस से हम लोग वो tailor है वो कपडों का नाप लेता है वो measuring tape guess the length of different part of your body and check if your guess incorrect you can use a scale starting sorry string measuring tape यानि कि सबसे पहले हमें वो measuring tape लेके अपने जो body part से उसकों में क्या करना है नापना है और बाद में सबसे पहले हमें क्या करना है guess करना है कि कितना centimeter तक उफोगा और उसके बाद जो हमें ना पेंगे वो correct answer हमें लिखना है think how will you know the number of centimeters if you measure with a rope, two string, threads, etc. यानि कि आप जो रो पे यानि कि जो दोरी रसी है वो so string यानि कि जो सूस की जो रसी आती है वो और थ्रे उसकी जो लंबा यानि कि वो दोरी है वो कितनी लंबी है आप नाप सकते हो वो यहाँ पे पूछा है हमें अभी आगे दिखते हैं तो अभी हमें यहाँ पे कुछ दिया गया है nose यहाँ पे my measurement my friends measurement यह अपना measurement और यहाँ पे क्या करना है अपने friends का measurement not करना है सबसे पहले nose यानि कि हमें nose नापना है तो I think मेरा nose 3 cm है और आपके friends का 4 cm है मैंने ऐसे ही लिखा है आपको measurement करके लिखना है around the wrist यानि कि जो हाथ की जो wrist होती है 14 cm है और अपने friends की 13 cm ब्रिस्ट को क्या बोलते है यह है यह wrist है जो हाथ के नस्दिक होती है वो the hand यानि कि सर मेरा है 45 cm और मेरे friends का है 44 cm इयर यानि कि कान कान के है 7 cm और friends के है 8 cm hands यानि कि tip of middle fingers to wrist यानि कि जो middle finger रहे थी है वहाँ से यहां तब यानि कि वहाँ तक की wrist यानि कि wrist की लंबा होती है वो है 14 cm और friends की है 15 cm अभी आगे compare your measurement with your friends यानि कि अपनी measurement है वो अपने friends के साथ हमें क्या करनी है compare करना है who has the biggest hand and who has the smallest hand यानि कि सबसे बड़ा head किसका है तो head 45 और 44 तो किसका है तो कि my यानि कि मेरा और सबसे छोटा किसका है friends का तो यहां पे मैं लिखूंगी my यानि कि मेरा है वो सबसे बड़ा है और friends का है वो छोटा है पर यहां पे आपको अपना नम लिखना है और यहाँ पे अपने friends का नम लिखना है Who has the longest hand from middle finger to wrist यानि कि सबसे लंबा hand यानि कि किसका है अपने friends का है वो 15 cm से तो हम लोग यहाँ पे क्या लिखेंगे friends यानि कि जो भी कोई friends है उसका नम लिखेंगे which is longer your ear or your nose यानि कि सबसे लंबा क्या है अपना ear यानि कि कान और अपना nose नोज या ear कौन सा वाला लंबा है तो चलो हम लोग देखते हैं ear है 7 cm और nose है 3 cm तो ear लंबा है ना तो हम लोग यहाँ पे क्या लिखेंगे ear यानि कि कान अभी is any of your nail more than 1 cm long यानि कि आपके जो नेल है वो 1 cm long है या 1 cm long है अभी आगे गिबली एंद ग्रेंज यानि कि गिबली और ग्रेंज यानि कि कुछ अनाज के दान है and गिबली sorry and गिबली has to read the grains यानि कि गिबली जो अन्स है यानि कि गिबली चिटी है उसे grains तक पॉंचना है she is looking for the shortest road और उसे sort road हमें डूढने में मदद करने can you tell her which is the shortest क्या आप उसे सबसे छोटा वला रस्ता दिखा सकते हो ये A रस्ता है ये B ये C और ये D वाला है तो आप सब लोग देखी रहे हो ये D वाला रस्ता बहुत लंबा है बाद में A वाला भी लंबा है C वाला भी लंबा है और B वाला उससे थोड़ा छोटा है तो हमें ये आपे सबसे छोटा रस्ता कौन सा है B अभी आगे देखते है can you draw a road shorter than this what is the length of that road यानि कि आप सबसे छोटा वाला रास्ता ड्रो कर सकते हो हाँ हम लोग ड्रो कर सकते हैं वो कितने सेंटिमेटर लंबा होगा तो चलो हम लोग देखते हैं सबसे पहले हम लोग छोटा वाला रास्ता यहां से स्टार्ट करेगे डायरक्ली ग्रेन तक पहुँचेगा टोटल कितना हुआ जीरो से स्टार्ट होगा जीरो से स्टार्ट और ग्रेन तक पहुँच गया तो बच्चों हम लोग देख सकते हैं जीरो से स्टार्ट किया हमने और 11.50 तक पहुँच आए तो कितनी लंबी स्ट्रेंद है तो 11 प्लस 11.5 यानि कि 11 cm complete और बाद में 5, 0.5 यानि की 11.5 cm है, ओके तो यहां हमारा part 1 complete होता है